वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम worksheet number 24 देखने वाले हैं, जो कि फ़र्स्ट अगस्त 2020 की है, जो सिक्स टू एट्थ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है। इस worksheet में आपको एक चित्र दिखाई दे रहा होगा, जो कि एक राखी का है। जैसे कि आप जानते हैं कि राखी का त्यौहार आने वाला है, तो आप सबको पहले से ही बधाइयाँ उस चीज़ के लिए। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे से मना रहे होंगे। तो इस चित्र में आपको कुछ सामान लगा हुआ दिखाई दे रहा होगा। तो आपसे पूछा गया है कि यहाँ पे कौन-कौन से आठ चीजें आपको दिखाई दे रही हैं। तो आप यहाँ पर कुछ सेकंड के लिए वीडियो को पॉज कर सकते हैं और अपने आप ध्यान से देखें और कोशिश करें कि क्या-क्या आपको दिखाई दे रहा है। फिर हम आपको अपना आंसर यहाँ पे शो करते हैं। चलिए देख लेते हैं हमने क्या लिखा है। उम्मीद करता हूँ कि आप सबने भी लिख लिया होगा। तो चिंता ना करें अगर आपका आंसर हमसे थोड़ा सा अलग होता है, बिकॉज़ हो सकता है कि आपका देखने का नज़रिया अलग भी हो। तो मेरे को जो दिखाई दिया वो दिखाई दिया नकली फूल। सबसे पहले नकली फूल मुझे दिखाई दिया, धागा दिया दिखाई दिया। अगर आपने लाल कलर का धागा लिखा है वो भी ठीक है। आ, मुझे लेस दिखाई दिया जिसको जाली भी बोलते हैं, तो मैंने दोनों ही लिख दिया। मैं कंफ्यूज हो रहा था तो मैंने दोनों लिख दिए। बिंदी है, ऊपर आप देखेंगे सफेद ये बिंदी है, जो मुझे बिंदी लग रही है आपको कुछ और भी लग सकता है। लाल मोती हो गए, नीले मोती, सुनहरे मोती, सफेद मोती, तो बहुत सारे तरीके के मोती हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप सबने ये सब लिख लिया होगा। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आगे इसमें आ, पूछा गया है, एक स्थान दे रखा है खाली, यहाँ पर आपको अपनी मनपसंद राखी बनानी है। जब आप बना लें तो अगर आप चाहें तो आप हमें भी आप शेयर कर सकते हैं कि आपने राखी कैसी बनाई, हमें बहुत अच्छा लगेगा उसे देखकर। तो जो मेरी मेल आईडी है वो है learning math with fun at the rate Gmail dot com. तो आप इस पर आप अपनी राखी यहाँ पर हमारे साथ शेयर कर सकते हैं इस चित्र को। तो आइए चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। लास्ट क्वेश्चन में लिखा है, इस वर्ष राखी का त्यौहार आप कैसे मनाएंगे? ये जैसे कि लॉकडाउन का टाइम चल रहा है तो आप अपने तरीके से आप कैसे बनाएंगे इसको आप सोच के आप इसके बारे में लिख सकते हैं। खुद कोशिश करें। ये मैंने एक सैंपल लिखा है जो जिस तरीके से मैं बनाने वाला हूँ। इस साल मैं एक वीडियो कॉल पर रक्षाबंधन मनाऊंगा क्योंकि मेरी बहन शहर से बाहर रहती है। हम घर पर रिश्तेदारों को आमंत्रित नहीं करेंगे क्योंकि हम सामाजिक दूरी बनाए हुए हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि हमें सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है, तो इस वजह से हम रिश्तेदारों को बुला नहीं रहे हैं।
फिर भी यह त्योहार का आनंद कम नहीं करेगा, क्योंकि मैं अपने माता-पिता को व्यंजनों को पकाने में मदद करूँगा। तो घर में कुकिंग ऑब्वियसली सभी कर रहे हैं, तो हम भी माता-पिता की मदद करने वाले हैं। फिर हम अपने रिश्तेदारों और बहन के साथ एक वीडियो कॉल पर तिलक लगाएँगे, राखी बांधेंगे, भोजन और मिठाइयों का साथ खाएँगे। तो मतलब हम आनंद लेंगे, हम ये भी लिख सकते हैं, और बहुत सारी बातें करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सबने भी ये आंसर लिखा होगा और आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अभी के लिए इतना ही, अगली वीडियो में मिलते हैं अगली worksheet के साथ। Thank you.